जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, आज जो सबसे बड़ी समस्या आकर हमारे सिर पर खड़ी है वो है नौकरी ना लगना, व्यापार का फेल हो जाना, व्यापार में घाटा होना या कर्जे के बोझ तले दब जाना। इन परेशानियों की वजह से आज सौ में से सत्तर लोग मतलब मानसिक रूप से बहुत ज्यादा परेशान हो रखे हैं। मैं सौ में से सत्तर लोगों की बात कर रहा हूं, जो लोग हमसे मिलने आते हैं और जो हम लोग से बात करते हैं या हमें मैसेज भेजते हैं, उन सबका अगर मैं डाटा चेक करूं तो हमारे को सत्तर परसेंट ऐसे लोग होते हैं बात करने वाले, जो इन तीन कारणों से, नौकरी ना मिलने से, व्यापार में घाटा होने से, व्यापार ना चलने से, या फिर कर्जे के बोझ तले दब जाने से परेशान होते हैं। ऐसे सभी लोग इस बात को अच्छी तरीके से समझ लें कि नौकरी ना मिलना या व्यापार का ना चलना, व्यापार का फेल होना, व्यापार में घाटा होना या कर्जे के बोझ तले दब जाना आपके खराब ग्रहों की वजह से ही होता है। आपकी जन्म कुंडली के ग्रह अगर खराब होंगे तो वो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी परेशानी में उलझाकर फेंक देंगे और इतना परेशान कर देंगे कि आपको कोई रास्ता नहीं सूझेगा उस परेशानी से बाहर निकलने का। ठगों के फैलाए हुए जाल तो मिल जाएंगे, जिन जालों में फंसकर आप फर्दर अपने हजारों रुपए लुटा देंगे, मगर उन सौ में से पिचानवे जो लोग होते हैं वो ठग होते हैं। उनके जाल में फंसकर आप अपना बचा खुचा जो इस परेशानी है उसको और बढ़ा लेंगे। पहले ही परेशान है और इन ठगों ने उस परेशानी में भी दोहन करना है, आपसे पैसा लूटना है, और वो लाखों रुपए लूट रहे हैं पूजा के नाम पर। ये पूजा है, आपको ये पितृ दोष लगा हुआ है, आपको काल सर्प दोष लगा हुआ है, आपको मांगलिक दोष लगा हुआ है, और पता नहीं कितने कितने दोष सब आपके मत्थे मढ़ देते हैं। आप ये पूजा करा लो तो ठीक हो जाएगा, आप ये पूजा करा लो ठीक हो जाएगा। आप उन पर अटूट विश्वास करके, क्योंकि वो हमारे सनातन धर्म से जुड़ा हुआ मसला है, आप सोचते हैं शायद ये सही कह रहे हैं, ये विद्वान पुरुष लगते हैं, ये भद्र पुरुष हैं, ये सही कह रहे हैं। आप उनमें पैसा देते हैं, बार बार उनकी डिमांडें पूरी करते हैं, पैसा देते हैं, मगर आपको कोई लाभ नहीं होता।
और आपकी स्थिति और ज़्यादा बदतर हो जाती है। तो ऐसे सभी लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि आप पूजा पाठ के नाम पर जो सौ में से पिचानवे लोग सिर्फ़ लूटपाट कर रहे हैं, मैं पाँच परसेंट योग विद्वानों के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ ये। वो तो निश्चित रूप से आपकी मदद करते हैं, मगर मैं सौ में से पचानवे लोग जो देखा गया है कि आपको बेवकूफ़ बनाकर केवल ठगने का कार्य करते हैं पूजा पाठ के नाम पर, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो ऐसे लोगों से आपको न सिर्फ़ सावधान रहना है, अपने लिए एक ऐसा योग्य विद्वान व्यक्ति ढूंढना है जो इस परेशानी में आपकी मदद कर सके, आपके साथ खड़ा हो सके, इस डूबती हुई नैया को पार लगा सके, आपको कहीं ना कहीं naukri की व्यवस्था करवा सके, आपके ग्रहों को ठीक करके, आपके व्यापार को चलाने का रास्ता आपको दे सके, कि उन ग्रहों को ठीक करके आपके व्यापार को चलवा सके, या फिर आपके कर्जे का बोझ को ठीक करने के लिए आपको उपाय बता सके। हालाँकि कर्जे का बोझ जब ही खत्म हो सकता है जब आप आमदनी के सोर्सेज को और ज़्यादा बढ़ाएँगे, लेकिन आपके ग्रह सपोर्ट ही नहीं करते तो वो सोर्स बढ़ते ही नहीं, और आप कर्जे पे कर्जा और कर्जे की ब्याज को देने के लिए एक और नया कर्जा ले लेते हैं, फिर उनकी ब्याज देने के लिए एक और नया कर्जा लेते हैं और अंततः ऐसे जंजाल में फंस जाते हैं जिससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे सभी लोग अपने खराब ग्रहों को जो आपके भाग्य को सील करके बैठे हुए हैं, आपके धन के भंडारों पर कब्जा जमा के बैठे हुए हैं और आपको धन प्रदान करने से पहले ही खुद ही चट कर जाते हैं, आपका धन आप तक पहुँचने ही नहीं देते, आपकी naukri आप तक पहुँचने ही नहीं देते, कोई ना कोई अड़चन खड़ी कर देते हैं। तो जब आप इन ग्रह दोषों को प्रॉपर तरीके से ठीक कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपकी जो परेशानी है वो धीमे-धीमे करके दूर होती चली जाएगी और आप धीमे-धीमे करके उन्नति और तरक्की के मार्ग पर आगे बढ़ते चले जाएँगे। आपके व्यापार में दोबारा से जान आ जाएगी और धीमे-धीमे आपका व्यापार चलने लगेगा, आप उन्नति और तरक्की की तरफ आगे बढ़ जाएँगे। और कर्जे का बोझ से दबे हुए लोगों से कहना चाहूँगा कि ऐसे रास्ते तलाशेंगे, पैसे वाले ग्रहों से ऐसा जोड़ा जा सकता है, उन ग्रहों की ऐसी कृपा आपके ऊपर जोड़ी जा सकती है कि धीमे-धीमे आप अन्य सोर्सों से पैसा कमाना शुरू करेंगे।
जो भी मल्टी चैनल खोलेंगे ताकि आमदनी ज़्यादा हो, जिसमें से कुछ आप अपने घर चलाने के लिए रखें, बाकी का कर्जा चुकाने के लिए आपके काम आए। तो आमदनी के उन सोर्सों को बढ़ाने के लिए, धन से संबंधित उन ग्रहों को जोड़ने के लिए कुछ उपाय तो करने ही पड़ेंगे। वो भी इतने सादा उपाय कि जो साल में सिर्फ़ एक बार करना है या फिर तीन साल में सिर्फ़ एक बार करना है। आप एक उपाय करिए और भूल जाइए, आप अपने काम में लगिए, ये उपाय अपने आप ही आपके काम में आपको मदद पहुंचाएँगे। चाहे आप naukri के लिए परेशान हो रहे हैं, चाहे व्यापार के लिए परेशान हो रहे हैं, चाहे आप कर्जे के बोझ से परेशान हैं, तो उन सभी चीजों में आपकी मदद करेंगे, वो आपकी जन्म कुंडली के ग्रहों को ठीक करने के काम आएँगे। अब उसके लिए स्क्रीन पर आ रही जो हमारी मोबाइल ऐप है, आप उस पर जाकर मुझसे यानी गुरु रजनीश ऋषि से या स्वामी राज ऋषि से वीडियो कॉल पर बात करने का, या हमारे शनि पीठ मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली आकर हमसे मिलने का एक अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, अपने आप भी कर सकते हैं मोबाइल ऐप के थ्रू या हमारी वेबसाइट के थ्रू, जिसका लिंक हमारी डिस्क्रिप्शन में भी आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, या फिर जो मोबाइल नंबर्स आ रहे हैं उनमें ऑफिस आवर्स में फोन करके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। और उस अपॉइंटमेंट के टाइम पर घर बैठे वीडियो कॉल पर बात करना चाहते हैं तो घर बैठे वीडियो कॉल पर बात हो जाएगी, आप आकर मिलना चाहते हैं तो आप आकर मिल सकते हैं। हम हर हालत में आपकी जन्म कुंडली के ग्रहों को जन्म कुंडली देखकर, अगर आपके पास जन्म कुंडली नहीं है तो प्रश्न कुंडली के माध्यम से आपके खराब ग्रहों को ठीक करके आपको मदद पहुंचाएँगे, आपको तरक्की और उन्नति के मार्ग पर आगे ले जाएँगे और आपके जीवन में हर संभव खुशी लाने का भरपूर प्रयास करेंगे उन ग्रहों को ठीक करके। और निश्चित जानिए ग्रह ठीक होते हैं। हमने बहुत सारे चमत्कार अपनी जिंदगी में आप लोगों के माध्यम से होते हुए देखे हैं। विदेशों में तो एक या दो चमत्कार वो कोई दिखा दे इस तरीके के तो उसे संत की उपाधि मिल जाती है। मैं अमेरिका की बात कर रहा हूं, आपको हैरानगी होगी कि मदर टेरेसा की बात करो, हालाँकि मैं उनके बराबर नहीं हूं, वो बहुत महान आत्मा थी, वो बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति थी, मेरी प्रसिद्धि अभी इतनी नहीं है। तो मदर टेरेसा ने अपनी जिंदगी में जो चमत्कार किए थे उनमें से एक चमत्कार अमेरिकन सरकार ने ढूंढा, लेकिन वहाँ पर संत की उपाधि उसी व्यक्ति को मिलती है जिसने कम से कम दो चमत्कार किए हों लाइफ में, मगर दूसरा चमत्कार अभी उनको नहीं प्राप्त हुआ है मदर टेरेसा के लिए, इसलिए अभी तक मदर टेरेसा को संत की डिग्री नहीं मिली है।
और आप हमसे पूछेंगे तो हम अपने हजारों चमत्कार, हजारों लोगों के माध्यम से जिन्हें फायदा हुआ हमारे छोटे से वैदिक एस्ट्रोलॉजी के उपायों के माध्यम से, जो हमने चमत्कार किए हैं, उनकी संख्या हजारों नहीं, उससे भी बहुत ज्यादा होगी। लाखों घरों में तो हमारे फोटो ही लगे हुए हैं। जो लोग हमें गुरु के रूप में बहुत प्यार करते हैं, उन्होंने अपने घरों में हमारी फोटो लगा रखी है और परेशानी की स्थिति में वो हमसे, हमारी फोटो के माध्यम से हमसे बात भी करते हैं। तो आप बिल्कुल मत परेशान होइए। मैं गुरु रजनीश ऋषि स्वामी राज ऋषि के साथ शनि पीठ मंदिर 16/24 ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में हमेशा आपकी मदद के लिए उपलब्ध होता हूं। मगर आने से पहले एक अपॉइंटमेंट लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, या वीडियो कॉल के लिए एक अपॉइंटमेंट लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय शनिदेव।